Hi friends, how are you all? Hope you all are fine. I am also fine. आज भी एक नया रेसिपी लेके आई हूँ जो Indian रेसिपी है, बहुत पॉपुलर है, हर स्टेट पे बनाया जाता है, अपने हिसाब से बनाते हैं। सो मैं आज वो रेसिपी लेके आई हूँ जिसका नाम है chicken roll, जो कि सबको पसंद है, बच्चों को पसंद है, बड़ों को पसंद है। हम लोगों का इवनिंग स्नैक्स हो जाता है, बहुत टेस्टी रहता है, टमी फुल हो जाता है। अगर आप लोगों को मेरा ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर एंड मेरे वीडियोस को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। So without wasting of time हम लोग चलते हैं रेसिपी की तरफ। मैंने यहाँ पे 2 कप मैदा, 1 कप गेहूं का आटा लिया है। ऐसे बनाने से रोटी बहुत मुलायम सॉफ्ट रहता है। आप लोग खाली मैदा का, अदरवाइज़ खाली गेहूं का भी बना सकते हो, लेकिन मैदा का खाली बनाने से वो थोड़ा रबर जैसे खींचना पड़ता है, इलास्टिक जैसे बन जाता है। और खाली गेहूं के आटे के बनाएंगे तो वो थोड़ा सख्त हो जाता है। सो इसलिए मैंने इससे बनाया है दोनों मिला के। अभी इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे, अच्छी तरह से मिला लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम लोग ये डॉब बना लेंगे। देखिए मेरा डॉब बन के तैयार भी हो गया, इतना सॉफ्ट होना चाहिए। अभी इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे और अच्छी तरह से मिला लेके उसको एक कपड़े में ढक के 15 टू 20 मिनट हम लोग उसको रख देंगे। इसको साइड में रख के हम लोग फिलिंग की तरफ बढ़ते हैं, क्योंकि ये chicken roll है तो ऑब्वियसली हम लोगों को चिकन चाहिए। इसमें हम लोग थोड़ा सा चिली पाउडर, थोड़ा सा हल्दी एंड सॉल्ट देके मैरिनेशन के लिए हम लोग 15 टू 20 मिनट रख देंगे। मैं ये पहले से रख दिया था। अभी एक बाउल में थोड़ा सा soya sauce, 2 spoon tomato sauce. मैं ये 300 ग्राम चिकन के हिसाब से बता रही हूँ, आप लोग अपना देख लीजिए कितना आप ले रहे हो उसके हिसाब से लीजिए। 1 स्पून चिली सॉस, ये सब हम लोग मिला लेंगे। इसमें 1 स्पून विनेगर भी हम लोग डाल देंगे और ये सब अच्छी तरह से मिला लेंगे और थोड़े टाइम के लिए रख देंगे। फिर एक कढ़ाई या पैन गरम करके उसके ऊपर ऑयल डाल देंगे और फिर जो हम लोग मैरिनेशन के लिए रखे थे चिकन 20 मिनट, वो हम लोग उसमें डाल देंगे। उसको ऑयल के साथ अच्छे से मिला के हम लोग उसको ढक लेंगे, जिससे कि ये थोड़ा पक जाए। बीच बीच में हम लोग ऐसे चलाते रहेंगे। ये 15 टू 20 मिनट पकने के लिए लेता है। जब ये पानी सूख जाए तो हम लोग जो हम रखे थे सारे सॉस मिला के वो हम लोग इसमें मिला लेंगे। मिला के थोड़े टाइम इसको भी ढक के रख देंगे कि पूरे चिकन में ये सॉस अच्छी तरह से मिल जाए और उसका टेस्ट उसमें आ जाए। अभी ये 2 मिनट हो गया है, पूरा अच्छी तरह से सॉस चिकन में मिल गया है। अभी इसको हम लोग कूल होने के लिए रख देते हैं। अभी चलते हैं रोटी बनाने की तरफ। देखिए डॉब कितना सॉफ्ट है।
इसलिए अभी रोटी भी बहुत सॉफ्ट बनेगा क्योंकि इसमें मैदा और हम लोग गेहूं का आटा मिलाए थे। सो ये बहुत सॉफ्ट एंड मुलायम बनेगा। आप लोग देखिए, और आप लोग ये भी देख सकते हो कि कितना जल्दी से ये ओपन होके रोटी अच्छी तरह से बन जा रहा है। फिर एक तावा गरम करके उसमें रोटी को हम लोग सेंक लेंगे। जैसे रोटी थोड़ा सा अच्छी तरह से पकने लगे फिर हम लोग दोनों तरफ से ऑयल डाल देंगे। और उससे पहले हम लोग एक या दो जितना एग आप लोग देना चाहते हो उतना एग को पहले से फेंट दे के फिर इसमें हम लोग डाल देंगे। हो जाए तो फिर टर्न करके उस साइड भी हम लोग सेंक लेंगे और ये हो गया। अभी हम लोगों का रोटी कंप्लीट हो गया तो हम लोग फिलिंग की तरफ चलते हैं, लास्ट प्रोसेस की तरफ। तो हम लोगों का फिर चिकन रोल कंप्लीट हो जाएगा। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा सब्जी लिया है, जैसे कि cabbage, onion, carrot and chicken. आप लोग चाहे तो इसमें कैप्सिकम भी मिला सकते हैं, टमाटर भी मिला सकते हैं। आप लोगों को जो जो सब्जी जैसे पसंद है आप लोग अपना फीलिंग वैसे ही डाल के आप लोग अपना चिकन रोल एंजॉय कीजिए चिकन के साथ। आप लोग सलाद में चेंजेस भी ला सकते हैं, जैसे कि कभी लेटस दे दिया, कभी कैबेज दे दिया, कभी कैप्सिकम दे दिया, कभी बिना कैप्सिकम के टमाटो दे के और बाकी सब्जी दे के बना लिया। थोड़ा टेस्ट चेंज हो जाता है, बच्चों को भी अच्छा लगता है और वो लोग भी एंजॉय करते हैं different different items and taste से। सो अभी हम लोगों का रोल बन गया। अभी ये टूथपिक से हम लोग इसको टक कर लेंगे, जैसे कि ये ना ओपन हो। सो ये हम लोगों का चिकन वेजिटेबल रोल तैयार है। अगर आप लोगों को मेरा ये रेसिपी पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करने के लिए मत भूलिए। अगर कुछ सुझाव है तो प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स में जाके लिख दीजिए। Thank you so much to watch my video.